जैसा कि आप लोग जानते हैं, इस समय भारतीय अर्थव्यवस्था ही नहीं पूरे विश्व की अर्थव्यवस्थाएं आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं। इसलिए ज़रूरत है आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर आने की और अपने बिजनेस को रीबिल्ड करने की। अब अर्थव्यवस्था की चरमराई हालत में अपने बिजनेस को रीबिल्ड करने के लिए एक एंटरप्रेन्योर को, एक व्यापारी को, एक इंडस्ट्रियलिस्ट को, एक स्टार्टअप को और एक प्रोफेशनल को कौन-कौन से कदम अपनाने चाहिए, ये समझना बहुत ज़रूरी है। R, read the crisis. E, eliminate the clutter. B, believe in yourself. U, utilize your resources and time. I, identify your opportunity. L, learn for the success. And D, deliver result. So first R stands for read the crisis. Know the present situation of the market. आपको ये अध्ययन करना पड़ेगा कि वास्तविकता में मार्केट की परिस्थिति क्या है, किस तरह से अपने बिजनेस को बिल्ड किया जाए। उसके लिए मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई को समझना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो डोमेस्टिक ट्रेड हो या इंटरनेशनल ट्रेड हो। आपको देखना होगा कि आप किस तरह के गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं, कि वो नेसेसिटी गुड्स है, वो लग्जरी गुड्स है या वो एसेंशियल गुड्स है। यदि आप एसेंशियल गुड्स एंड सर्विसेज में डील करते हैं तो आप मार्केट के क्राइसिस को बहुत आसानी से तोड़ सकते हैं। ज़रूरत है तो केवल प्रेजेंट सिचुएशन में सही तरीके से डिमांड को समझने की। E stands for eliminate the clutter. आपको ये समझना होगा कि कौन-कौन सी समस्याएं आपके सामने आ चुकी हैं और भविष्य में आने वाली हैं। वो ज़्यादातर लोग एक तरह की जॉब या बिजनेस पर डिपेंड होते हैं, जिसकी वजह से यदि उस बिजनेस में या उस जॉब प्रोफाइल में जरा भी समस्या आ जाए तो उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है। इसीलिए ये ज़रूरत है कि हम ऐसे विकल्पों को ढूंढें जिसमें हम अतिरिक्त आय कमा सकें। अपनी प्रेजेंट जॉब और प्रेजेंट बिजनेस के साथ-साथ आप ऐसे ऑप्शंस को सर्च करना शुरू करें जिसमें आपके डिपेंडेंस एक बिजनेस या जॉब प्रोफाइल पर ना रह जाए। जैसे डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस, आप किसी भी डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को ज्वाइन कर सकते हैं या work as a part time in such companies who are providing work on commission और इंसेंटिव बेसिस। कई बार हमें लगता है कि जिस बिजनेस या जॉब में है वो बहुत स्टेबल रहने वाला है, उसमें किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन अब हर तरह के बिजनेस और जॉब में बहुत बड़ी समस्याएं आने वाली हैं। इसीलिए identify the right route to generate good income. And the next letter, that is not finding or creating new opportunities due to comfort zone. हम अपने बिजनेस में या अपनी जॉब में इतना ज़्यादा कंफर्ट जोन में आ चुके होते हैं कि ना तो हम नई अपॉर्चुनिटीज़ को सर्च करते हैं और ना ही अपने लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है किसी भी बिजनेस या किसी जॉब में। जब आप बहुत अधिक पैसा नहीं कमा पाते, उस समय आपको ज़रूरत है इन क्लटर्स को दूर करने की। And B stands for believe in yourself. Believe in yourself is a powerful weapon in all situation. हर तरह के युद्ध में, हर तरह की समस्याओं में अपने आप पे विश्वास रखना सबसे बड़ा हथियार सिद्ध होता है। इसीलिए अपने ऊपर पूर्ण विश्वास रखें, आत्मविश्वास के साथ हर काम को करने का प्रयास करें और समस्याओं को सॉल्व करने के लिए निरंतर अग्रसर रहें। So know your strength and weakness, अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को आइडेंटिफाई करें और आप देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी स्ट्रेंथ हैं जिनके सहारे आप अपने बिजनेस को, अपनी जॉब को प्रॉपर सिस्टमेटिक ग्रो कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं और जॉब में स्टेबिलिटी बनाए रख सकते हैं। और अपनी हर तरह की स्किल को रीडेवलप करें, क्योंकि जब अर्थव्यवस्था तेज़ी से आगे नहीं बढ़ती उस समय आपके पास बहुत सारा अतिरिक्त समय होता है अपने आप को इम्प्रूव करने का और अपने आप को डेवलप करने का। And believe in yourself says learn new techniques and new strategies to improve yourself. Believe in yourself कहता है कि आप हमेशा नई टेक्निक्स और नई स्ट्रेटेजी का अनुकरण करें, उनको सीखें और अपने बिजनेस में, अपनी जॉब में इंप्लीमेंट करें। And U stands for utilize your resources and time. आपके पास जो भी सीमित संसाधन हैं उनका पूर्ण रूप से प्रयोग करें। देखें कि कौन-कौन से संसाधन आप सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे, जिससे हम अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं, जिससे हम अपनी जॉब में स्टेबिलिटी बढ़ा सकते हैं। I stands for identify opportunities. Know new opportunities in the market कि क्या ट्रेंड है और क्या सिनेरियो है। ट्रेंड एंड सिनेरियो के अकॉर्डिंग नई अपॉर्चुनिटीज़ में एंटर करने का निरंतर प्रयास करें। जब आप नई अपॉर्चुनिटीज़ पर निरंतर आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे तो बहुत अधिक रिनोवेशन, इनोवेशन एंड अपग्रेडेशन आपके साथ होने वाला है। And the L stands for learn for success. हमेशा जीतने के लिए सीखें, सफलता के लिए सीखें। इसके लिए ज़रूरत है आप अधिक से अधिक मोटिवेशनल बुक्स पढ़ें, बिजनेस बुक्स पढ़ें। जीवन में सफलतम लोगों ने अपने जीवन के अनुभव को पुस्तकों के माध्यम से आपके सामने खोल कर रख दिया है। वॉच लर्निंग वीडियोस। आज यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे लर्निंग वीडियोस हैं जिनसे आप बिजनेस की techniques, method, implementation, communication skill, technology को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, उनको अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें। बहुत सारे ट्रेनर्स, स्पीकर्स, कंसल्टेंट्स के वेबिनार और सेमिनार्स हो रहे हैं, आप उनके लाइव वेबिनार्स को अटेंड करें, शॉर्ट टर्म कोर्सेज करें। ये कोर्सेज आपको एलिजिबल बनाते हैं अपनी टेक्निक को मजबूत करके और निरंतर आगे बढ़ने के लिए। फ्रेंड्स, रिसेशन एंड कंपटीशन के इस टाइम में कौन-कौन सी इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से डेवलप होंगी, इसके ऊपर मैंने एक एक्सप्लेन्ड वीडियो बनाई है जिसमें मैंने 9 इंडस्ट्रीज़ के बारे में बताया है कि कौन-कौन सी इंडस्ट्री तेज़ी से आगे बढ़ेंगी। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करके ज़रूर देखें और कौन सी नई स्ट्रेटेजी एंड टेक्निक्स आप सीखकर अपने बिजनेस को जीरो कॉस्ट एडवर्टीजमेंट पर बिल्ड कर सकते हैं, उसके लिए भी एक स्पेशल वीडियो मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर दिया हुआ है, जिसकी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। And the most important thing, talk to the successful businessman, entrepreneur और इंडस्ट्रियलिस्ट। इन लोगों से बात करें कि मुश्किल की घड़ी में अपने व्यापार को कैसे स्टेबिलिटी पर लाते हैं, इनसे लीडरशिप के गुण लें, इनसे मार्केटिंग स्किल्स के बारे में जानें। And D stands for deliver results. जब आप इन सभी स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आप अपने आप को इतना सक्षम बना चुके होंगे कि हर परिस्थिति में आप एक बेहतरीन लीडर साबित होंगे, एक अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस करेंगे। इसके लिए ज़रूरत है use all the resources, all the techniques, all the method, all the learning. सबसे पहले सस्टेनेबल बिजनेस मॉड्यूल डिज़ाइन करें, सस्टेनेबल के बाद प्रॉफिटेबल बिजनेस मॉडल पर काम करें। और जब आपका बिजनेस बहुत अच्छे से प्रॉफिटेबल हो जाए उसके बाद उसको एक्सपेंडेबल बिजनेस मॉडल पर लाके पूरे भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में अपने बिजनेस को बिल्ड करें और एक बहुत अच्छे एस्टैब्लिश एंटरप्रेन्योर के रूप में, माइलस्टोन के रूप में दूसरों के सामने भी एक माइलस्टोन बनकर तैयार हों। फ्रेंड्स, इसीलिए कहते हैं अगर वही करोगे जो सबने किया है तो वही मिलेगा जो सबको मिला है। अगर वो चाहिए जो किसी को नहीं मिला तो वो करना पड़ेगा जो किसी ने नहीं किया। Do smart work to produce more result. Recession के इस टाइम में आपको अपने बिजनेस को बिल्ड करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं तो आप अपने बिजनेस को बिल्ड करें और साथ ही साथ उन लोगों को सपोर्ट ज़रूर करें जिनको बिजनेस डेवलप करने में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। मेरा रिक्वेस्ट है कि आप उस वीडियो को अपने ग्रुप में शेयर करें, व्हाट्सएप पर शेयर करें, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करें, ताकि वो लोग भी बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट की ओर अग्रसर हों। जब हम सब मिलकर अपना डेवलपमेंट करेंगे तभी भारत की आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। यदि हर भारतवासी इस तरह से अपने बिजनेस को डेवलप करता है तो वो दिन दूर नहीं जब भारत आर्थिक शक्ति के रूप में डेवलप होके पूरे विश्व में अपना परचम लहराएगा। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।